हेलो सुरेंट्स वेल्कम टुदा आफिशिल यूट्व चैनल आफ ओरिजिन कोशिंग देखें आज मैं आपके लिए एक नहीं शुरुआत करना हूं नहीं शुरुआत इन दे सेंस अभी तक मैंने जितने वीडियो फिजिस के बनाएं वो सब इंग्लिस मीडियो में बनाएं लेकिन अभी कुछ दिनों से हिंदी मीडियो में स्टुडेंट्स के और बहुत से टीचर्स के डिमांड आ रहे थे आँ हैं कि सर आप ये पंटेंश इंदेख में भी प्रवाइट करा देक्ड़ेते तो बहुत अच्छी बात होती हैं लेकिन में टाइम प्राइबल्म के कारण यह बात तो मेरे खुद के के कारण lockdown condition से गुजर रहा है students के पास coaching classes में जाने के लिए school में जाने के लिए condition नहीं है तो बहुत ज्यादा requirement है तो मैंने सोचा कि मैं Hindi medium के लिए बनाऊं और आज ये मेरा Hindi medium के लिए first video है जिसको मैं class 12 से start कर रहा हूं और मैं कोशिस करूंगा कि continuous आपको 11 और 12 से दोनों class के लिए मैं वीडियो प्रोवाइट करा सकूँ हिंदी medium में contents naturally ये बात मैं अनभव करता हूं मेरा बहुत लांग teaching experience से मैं ये बात हमेशा से महसूस करता हूं कि Hindi medium students के पास study material English medium student के comparison में थोड़ा कम होता है खास कर जहां आइटी जे या नीट के preparation के लिए जाते हैं तो Hindi medium में contents बहुत कम होते हैं या पूर contents होते हैं इस बात को भी ध्यान में रखके मैं कोशिस कर रहा हूं मैं मेहनत कर रहा हूं कि मैं अपने Hindi medium students को भी एक standard study material प्रोवाइट करा सकूं ताकि कहीं भी उनको English medium की student के competition में कोई problem ना है तो मेरा आपसे एक request है कि जिस तरह से मैं आपके लिए महनत कर रहा हूं आप भी कोशिस करिए कि आप मेरे साथ महनत करिए मैं आपको ये priority देता हूं कि आपको कहीं से English medium की student के comparison में contents में कोई problem नहीं आने दूँगा तो आज मैं start करता हूं आपके लिए 12th class physics का पहला chapter पहला chapter जो कि इस्थिर वैद्यूत है और हमारे chapter का नाम है वैद्यूत आवेस तथा छेत्र साथ ही मेरा Hindi medium students को एक suggestion है कि आप Hindi medium की students हैं लेकि आप कोशिस करिए कि आपको कम से कम हमारे science के subject के जितने technical words हैं वो terminology वो सब्द आपको English में भी आने चाहिए क्योंकि after 12th class जब आप higher education के लिए जाएंगे तो आपके लिए एक बड़ा problem हो जाएगा कि यदि आप terminology को English में नहीं समझेंगे तो बहुत problem होगा इसलिए मैं अपने सभी वीडियो में कोशिस करूँगा कि कम से कम जो terms use होते हैं जैसे यहाँ पर मैं term use किया है वैद्यूद तो आपको पता होना चीज को electricity कहते हैं आवेस को हम charge कहते हैं तो पूरी terminology मैं English में provide कराऊंगा और आपको आपसे मेरा request भी है कि आप उसे भागे मत आप हिंदी के साथ साथ English terminology को भी सुरू से ध्यान दीजिए हमारे chapter के English में नाम क्या हो जाएगा इलेक्रिक चार्ज इलेक्रिक चार्ज एंड फिल्ड ये हमारे chapter का नाम है अब हम सबसे पहले अपने concept clear करते हैं कि वास्तों में जो chapter का हमारा main heading है वैद्यूत आवेस इनको सबसे पहले समझते हैं भाई विद्यूत क्या है आवेस क्या है ये पहले समझना पड़ेगा तब तो आपको chapter समझ में आएगा तो सबसे पहले हम discuss करते हैं विद्यूत के बारे में कि विद्यूत क्या है electricity what is electricity ये बात हम सभी को पता है कि हमारा पूरा ब्रह्मान एक उर्जा का स्रोथ है पूरा हमारा ब्रह्मान उर्जा का एक रूप है उर्जा से भरा हुआ है यहां पर विद्यूत भी जो हम पढ़ आई हैं वो भी क्या है उर्जा का एक रूप है that means हम ये कह सकते हैं कि विद्धूध जो है अब यहां पर हम देखते हैं कि किस तरह कुर्जा है कैसे प्रोड्यूस होता है वो हैं अमेरिका के साइंटिस्ट बेनजामिन फ्रेंकलिन नाम के साइंटिस्ट ने इलेक्रिसिटी को हमको सिस्टेमेटिक बताया और ये एक घटना थी, एक प्राकृतिक घटना है ऐसे इसे भी मैं अपने Phygislies के सभी ग्लास में जरूर डिसकस करता हूँ कि वास्ताओं में हमारा subject क्या है? प्रकृतिक अधियन है प्रकृति में होने वाली घटना हों और उसके कारण को जानना ही Psychics है तो Benjamin Franklin ने भी Electric Energy को, विद्धितूर्जा को एक प्राकृतिक घटना के दारा हमको इंट्रिस करा है वो प्राकृतिक घटना क्या थी Benjamin Franklin को पतंग उड़ाने का सवक था और वो एक बार पतंग उड़ा रहे थे वो जो थ्रेड, वो जो धागा पकड़े हुए थे उसमें अचानक मौसम खराब होने से लायट नहीं होने से मतलब इसमें बिजली चमकने लगी आकास में जैसे ही आकास में बिजली चमकने लगी तो Benjamin Franklin ने देखा कि उनको हाथ में रखे हुए धागे पर कुछ जटका जैसा साख, इलेक्टिक साख जिसको अपन कहते हैं एहसास हुआ और यही पर Benjamin Franklin ने ये बार डिकलेर किया कि वास्तों में आकास में जो हमको बिजली दिखाई देती है जिसको हम लाइट कहते हैं वास्तों में आज भी जिन लोग साइन्स की उतने जानकारण है उसको प्रकास सनुझते हैं लेकिन बेंजामिन Franklin ने बताया कि वास्तों में प्रकास नहीं वो क्या है विद्यूत है यही से हम विद्यूत के बारे में थोड़ा जानना इस्टाट के बाद में भाई गानिकों ने सोचा कि Benjamin Franklin ने जो विद्यूत के बारे में बताया उसके produce होने का उसके develop होने का कारण क्या है तो यहाँ पर पता चला कि उसका कारण है घरसन किस तरह का घरसन बादलों के बीच में है घरसन इसकाई में जो बादल होते हैं वो motion condition, moving condition में होते हैं तो या तो अगल बगल गुजरते हुए या आमने सामने से टकराने से इसलिए आप देखते होंगे जब भी लाइटनिंग होती है तो गरज भी हमको सुनाई जेता है sound ही सुनाई जेता है क्यों? क्यों उनका टकर है बादलों का टकर है इस तरह से क्या हुआ देखा वईज्यानिकों देखा कि यहाँ पर जो विद्धूत उत्पन होता है उसका कारण क्या है? घरसन और इस बात के कोले के वईज्यानिकों ने फिर प्रयोक साला में प्रयोक किया प्रयोक साला में किस प्रकार का प्रयोक क्या देखी? यह बाद तो पता चल गया कि विद्धूत के उत्पन होने का कारण क्या है? घरसन तो इस पर प्रयोक किस प्रकार से हुआ? पहला प्रयोक जो लेब में हुआ वो इस पकार का था, एक हम कांच का छड़ ले लिए, ये कांच का छड़ है, और इस कांच के छड़ को फला लेन के कपड़े से, या बिल्ली के, उपर के, उसके बाद से हैर से बिल्ली के, इस पकार से रगड़े, और रगड़ने के बाद, उसको एक धागे से लटका के, स्व प्रति करस्ति करता है. वान उसको क्या करता है? धकेलता है. दूसरे नूंबर में इस प्रयोक को थोड़ासा change किया गया. एक तो हमने ले लिया काज का छड जिसको हम घर्षण कराए और दूसरा जो राड लेके हम लेके आए उसको लेके आए एबो नाइट का एबो नाइट भी एक तरह का पदार्थ है इस तरह से एबो नाइट के राड को लेके आया तो भाई ग्यानिकों ने क्या देखा कि यहाँ पर आकरशंड की घटना होती है ये एक बुस्रे को आकरशित करते है ये दो घटना प्रयोक साला में कर के देखा गया तो यहां से बहась गानिकों ने एक निश्करश निकाला किस तरह का निश्करश निकाला कि भाई जब दोनों समान पदार्थ है तो प्रतिकर्षण हुआ और जब दोनों material को हम change कर दिये कांच ए केबुनाइट कर दिये तो उसमें क्या हुआ आकर्षण हुआ तो चुक यहाँ प्रतिकर्षण और आकर्षण दो तरह की घटना हो रही है तो निश्चीतरु से यहाँ पर कोई दो तरह का चीज उत्पन हो रहा हुआ जैसे चुंबाक में दो पोल होते है नार्थ और साउथ क्योंकि electricity के पहले हमको magnetism के बारे में पता था चुंबाक के बा निश्च फोलते हैं है इसको क्या charge यहाँ तो घर्सणर के दवरान इनके घर्सणर के दवरान जो चीज उत्मन हो रहा है उसको आवेस कहा गया और आवेस के दो प्रकार बताए गए एक धन थन आवेश पाजिटिव चार्ज और दूसरा रिडवेश इस तरह से आवेश के दो प्रकार होते हैं धन आवेश और रिडवेश क्लियर, अब सवाल यहां पर ये उठता है, कि कांच और Ebonite में किसमे धन आवेश हैं, किसमे रिड़ावेश हैं, तो पहले एक परिपाटी की तरह हमाल लिए, कि कांच में जो आवेश उत्वन हो रहा था, वो धन आवेश उत्वन हो रहा था, तो कांच में यहां पर हम क्या धन है एबोनाइट में रिड है तो असमान आवेस में आकर्षन होता है ये बात पता चले तो ये एक स्टार्टिंग कांसेप्ट था जो सुरुवात में आया लेकिन कुछ दिनों बाद ही हमारा जो यह concept है वो failure declare हो गया क्यों हो गया क्यों कि यहां पर इनके प्लस और माइनस आवेस उत्पन नोने का हमारे पास पोई रीजन नहीं था हमने मान लिया था कि माना कि कांच के चड़ के पास धन आवेस है हम कैसे जाने कि उसी के पास धन आवेस है यह भी थो सकता था कि कांच के पास रीड़ रहा होगा एवोनेट के पास धन रहा होगा कुल मिला के concept प्रापर क्लियर नहीं था तो बाद में modern physics में जब इस परागे वाई गानी को इन ध्यान किया तो यह मैंने आपको सुरुवात में जो बताया एक तरह से एक introduction बताया एक history बताया अब हम यहां पर देखते हैं आवेस उत्पत्ती का कारण वास्ता हम उसको कहते हैं आवेस उत्पत्ती का कारण इलेक्ट्रानिक सिद्धान्द इलेक्ट्रानिक theory आप चार्ज यह modern theory है इस theory के बाद आपको पता चल जाएगा कि वास्तों में घरस्ण के कारण आवेस क्यों उत्पन हो रहा है तो यहां पर देखिए यहां पर हम imagine करते हैं कलपना करते हैं कि suppose यह यह एक पदार्थ है और यह एक दूसरा पदार्थ है यह अलग अलग पदार्थ के atom है यह उसके कण है अडू है इसके दो अलग अलग पदार्थ है अब क्या किया गया इन दोनों के बीच में क्या कराया गया घरस्ण इनके बीच जब घरसर कराया है दोनों के बीच में तो घरसर कराने से क्या होता है इनको वाह उर्जा प्राप्त होता है क्योंकि जब ही हम फ्रिक्सन करते हैं घरसर करते हैं तो वहाँ पड़ जो इलेक्टान होते हैं, वो external energy वाहुर्जा प्राप्त करते हैं, और उत्तेजी तवस्था में आ जाते हैं, और ये बात अपने को पता है, इसके nucleus में जो positive charge होता है, proton, और electron क्या होते हैं, इसके बाहरी कक्षा में चक्र लगाते हैं, इस तरह से, और जो अं हम इन दोनों एटम में घर्षण कराते हैं तो वाह उर्जा प्राप्त करने के बाद एक पदार्थ का इलेक्टान अभी देखो अभी इसमें इलेक्टान और प्रोटान की संख्या बराबर है मतलब यह विद्धुत उदासीन है इसमें ना तो अभी पाजिटिव चार्ज है ना तो निगेटिव चार्ज है लेकिन जैसे हम इसको घर्षण करते हैं तो एक पदार्थ का इलेक्टान वाह उर्जा प्राप्त करके अपने पदार्थ को छोड़ कर दूसरे पदार्थ को जोईन कर लेता है मतलब अपने पदार्थ को आर्बीटर्व को शोड़ता है दूसरे के जाके जोई इन कर लेता है घर्षणर करने से इस पकार देखे घर्षणर के पस्चाज जब हम दोनों को अलग करते हैं तो इसमें इलेक्टान की कमी हो जाती है इलेक्टान की कमी होने के काराण यह धन आवेस की तरह और यहाँ इलेक्टान की वृध्धी हो जाते हैं कोईकि इलेक्टान पार रहा है तो इलेक्टान की वृध्धी के काराण यह है रिन्ड आवेस की तरह बेहार करने लगता है ये हैं आवेस उत्पत्ती का इलेक्रानिक सिधान ये आपके एक्जाम में कभी भी टू मार्स त्री मार्स का छोटा सा कोश्चन आ सकता है कि आवेस उत्पत्ती के काराण को समझाईए या इसपस्ट कीजिए तो आपको यही लिखना है कि जब दो पदार्थों के 20 घरसन कराय आ जाता है तो जिस पदार्थ के अंतीम कख्षा के इलेक्रान वाहुर्जा प्राप्त कर अपने आर्बिटल को छोड़कर अपने कख्षा को छोड़कर दूसरे कख्षा में चले जाते हैं वो धनावेस की तरह है और जो इलेक्रान को ग्रहन करता है जो इलेक्रान त्यागत अच्छी ओरी है अब हम यहाँ पर देखते हैं देखिए आज का मेरा जो लास है पहला जो लास होता है एक वाता ध्यान रखेंगे चुछ कि हिंदी मीडियम वाले ये मेरा फर्स लास अटेंड कर रहे हैं आगे आपको बहुत सारे प्लास अटेंड करने हैं तो मैं एक बात आ वीडियो मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं देखें mathematics के लिए आपको अलग से Hindi medium के class का जूरत नहीं है क्योंकि mathematics mathematics में जो English language जो term use होता है वो बहुत कामन है हर Hindi medium के समझता है और ज्यादा तर तो उसमें अपने की स्टेफ साल्व करने होते हैं इसलिए जूरत नहीं है तो आप में से जितने लोग mathematics फेकल्टी की स्टुडेंट्स हैं वो नेचरली मेरा mathematics के बहुं सारे वीडियो मेरे मैंने प्रोवाइड कराया है वहां साब कर सकते हैं प्राब्लम फिजिक्स में तो आपको क्या करना है सबसे पहले जो पहले दिन का मेरा क्लास होता है उस क्लास को आपको धंग से समझना है क्योंकि आगे का पूरा चेप्टर उसी first class के fundamental पर depend होता है clear तो देखिए हमारा अगला टापिक है आवेस का quantity करन आवेस का quantity करन आवेस का quantity जैसन आप चार्ज आवेस का quantity करन आड एक छोटा सा लेकिन बहुत महत्पूर्ण से इधान्त है यह आवेस का quantity करन क्या होता है रिखिए आवेस का quantity करन का statement है इसका कथन है q equal to n into e यह इसका formula है जहां पर q क्या है किसी पदार्थ पर कूल आवेस की मात्रा है कूल आवेस है किसी भी पदार्थ पर n क्या है एक पूर्णांख है पूर्णांख का तो आवेस का quantity करन के formula है अब यह इसको हम किस तरह से कह सकते है देखे एक किसी पदार्थ पर किसी पदार्थ पर आवेस की कुल मात्रा यह आवेस की कुल मात्रा है उस पदार्थ पर उपस्थिक एक इलेक्ट्रान के आवेस का पूर्ण गुणाज होता है यह गुणाज है मतलब उसको गुणा हो रहा है पूर्णांख गुणाज होता है कहने एक मतलब इसको मैं साथ बटे दो इलेक्ट्रान हैं, हो रहेगा तो साथ, नहीं तो आठ, नहीं तो नव, साथ बटे दो नहीं हो सकता, मने उसको विभाजित नहीं क्या जा सकता, कि हम उसको एक कामन लेंग्वेज में, आपको easy language में बता रहे हैं, कि किसी भी पदार्थ पर आवेस की जो कुल मात्रा है उसके एक इलेक्ट्रान पर आवेस का पूर्ण गुणज होगा फार एक्जामपल कि किसी पदार्थ पर जो आवेस है किसी पदार्थ पर जो आवेस है वो प्लस माइनस 1 E होगा या प्लस माइनस 2E होगा या प्लस माइनस 3E होगा प्लस माइनस 4E होगा मतलब पुर्णांक में होगा यह है तेक हालाता है आवेस का क्वांटी करण लेकिन मैं आपको एक इंपार्टेन बता दूँ रिसेंटली अभी कुछ सालों पहले ही अमेरिका के वज्यानिकों ने कुछ ऐसे पदार्थ, कुछ ऐसे इलेक्टान पाया है जो क्या होता है भिनात्मा कुरुप में होता है जिसका नाम दिया गया है क्वार्क यह आपको एक जनल आनेज की तरह बता रहा हूँ एक्जाम में आएगा तो आपको इसी बात को लिखना है यह अपवाद है अपवाद तो नहीं कह सकते हैं वो फेट मिल चुका है अभी रिसेंटली मिला है उसका हम क्वार्क कहते हैं और क्वार्क हमको दो मिला है एक प्लस माइनस वन अपान थ्री और दूसरा मिला है प्लस माइनस टू अपान थ्री यह दो तरह के क्वार्क मिले हैं जिसमें से ± 153 को अब QRK को £123 को down QRK भी कहा जाता है, ठीक है? तो ये QGRK या आँ पलग से ध्यान रखेंगे. तो आवेस का quanticle क्या करता है? किसी पदार्थ पर आवेस की कुल मात्रा, उस पदार्थ पर उपस्थित एक electron पर आवेस का पूर्न गुनज होता है. For example, यहाँ पर एक छोटा सा निमेरकल मैं आपको बता दूँ कि जैसे 1 कुलाम चार्ज पर, suppose Q equal to 1 कुलाम चार्ज है, तो 1 कुलाम चार्ज पर नमबर अफ इलेक्टान कितना होगा, यह आपका एक्जाम में आ भी सकता है यह question, एक निमेरकल बता रहूं छोटा सा, इस पर अवस्थित इलेक्टानों की संख्या कित्मी होगी, तो किस तरह से कल्कुलासन होगा, यहाँ पर इस फार्मूला को हम N के लिए साल्व कर दें, तो क्या लिए सकते हैं, N equal to Q अपानी लिए सकते हैं, E को इधर पक्षामतर कर दें, N equal to Q अपानी हो जाएगा, that equal इसको करें, तो 1 में 1.6 आप डिवाइड करके देखेंगे, यह आता है 6.25 into 10 to the power 18, clear, 6.25 into 10 to the power 18, इसको साल्व करेंगे, तो इतना आएगा, तो इसे क्या अंसर निकला, कि यदि किसी पदार्थ पर एक कुलाम आवेस है, तो उपस्थित उस पर इलेक्टानों की संख्या 6.25 into 10 to the और 18 इलेक्टानों उसके पास होगा, clear, यह है आवेस का क्वांटिकर, एक छोटा सा कांसेप्ट है, लेकिन है बहुत important, now next concept is, आवेस संरक्षण का सिध्धान, यह जितना भी कांसेट आपको स्टार्टिंग में बताया जा रहा है, यह क्या है, basic fundamental है, लेकिन एक्जाम में आ आवेस संरक्षण का सिध्धान, आपने उर्जा संरक्षण का सिध्धान का नाम सुना होगा, उर्जा संरक्षण का सिध्धान को आपने क्या पढ़ा है, उर्जा न तो कभी उत्पन न किया जा सकता, न उसे नस्ट किया जा सकता, केवाल उर्जा के रूप को बदला जा सक क्लियर मतलब उर्जा का केवाल रूप बदला जा सकता है उसी प्रकार से आवेस अरक्षाड का सिधान क्या कहता है कि आवेस को ना तो उत्पन किया जा सकता है ना तो नस्ट किया जा सकता है ठीक है तो फिर क्या होता है एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में इस्थाना अं कैले का है 이ən graffiti लिए जरूरी होता है तो किसी विल्गित निकाए का कुल जो आवेस होता है वह हमेशा नियत होता है किसी विलगित निकाय का कूल आवेश नियत होता है जैसा कभी आपने आवेश उत्तप्ती के सिधान्त में देखा कि जब दो पदार्थों का घर्षण कराए गया तो एक पदार्थ से निकल के दूसरे पदार्थ में चला गया कुल मिलाक उनके पास तो रहे टानों की संख्य नियत है ना एक ने दिया एक ने पाया लेकिन कुल मिलाक तो उतना ही है तो आवेश न रख्षण का सिधान क्या कहता है किसी विलगित निकाय का कुल आवेश सदेव क्या होता है नियत होता है आवेस ना तुद्पन हो रहा है न तो नस्ट हो रहा है किसी सिस्टम पर आवेस का सिस्टम पर ना क्योंकि एक दे रहा है एक ले रहा है दोनों मिला के सिस्टम कहलाएंगे विल कितनी काई खलाएंगे उनका आवेश नियत होता है तो एक लाइन का कांसेप्ट है और ये एक्जाम में कभी भी 1 मार्स 2 मार्स का कुश्चन आता है ये हुआ इसका basic fundamental इसके बाद इसका जो mathematical study start होता है वह है कुलाम के नियम से तो आज हम पढ़ते हैं कुलाम का नियम जो की इस chapter का सबसे important topic है उसके इसके बाद आगे का जितना भी study होगा वह कुलाम के नियम पर best होगा तो विद्धुतावे संबंधी कुलाम का नियम कुलाम सिमर्स इसके ला ही बोलते हैं तो कुलाम के नियम तो सबसे पहले हम देखें इसका कथन जब आपको एक्जाम में लिखना होगा तो सबसे पहले आपको इसका कथन लिखेंगे कथन word to word आपको लिखना है जैसे कुलाम ने बताया था कभी भी आप ध्यान रखना आप को इदि बोर्ड एक्जाम में बहुंत अच्छ हमार से स्कोर करना है तो वह इंग्यानिकों के कथन को या किसी परिभासा को आप कोसिस करिए कि सब्दसा लिखे उसमें ज्यादा अपने common language को use मत करिए क्योंकि यह उसका statement है उसका कथन है तो यहाँ और एक एक दूसरा आवेस है इसका मान है Q2 एक Q1 और Q2 दो आवेस है clear अब हम मान लेते हैं कि इन दोनों आवेसों के बीच की दूरी मान लो क्या है R है R दोनों के बीच की दूरी है और इन दोनों के बीच में लगने वाला जो बल है या तो आकरसण भी हो सकता है या प्रतिकरसण भी हो सकता है क्योंकि दोनों आवेस यदि समान आवेस होंगे तो प्रतिकरसण होगा और असमान आवेस होंगे तो आकरसण होगा तो ये condition में कुलाम के दो कथन है पहला कथन कहता है कि इनके बीच में लगने वाला जो बल है वह दोनों के आवेसों के गुड़न फल के समानुपाती होता है यह समानुपात का चिन है और दूसरा नियम कहता है एफ समानुपाती वन अपान आरी स्क्वार जिसको हम व्यूत्रमानुपाती भी कह सकते हैं तो कथन में क्या बोला कुलाम ने? किन्ही दो आवेसों के मध्य लगने वाला बल, उनके आवेसों के गुड़न फल के समानुपाती और उनकी बीज की दूरी के वर्ग के वित्क्रमानुपाती होता है, ये है कुलाम के नियम का कथन. किन्ही दो आवेसों के मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, क्योंकि बल दोनों हो सकता हमेंने बताया, किन्ही दो आवेसों के मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल, उन दोनों आवेसों के गुड़न फल के समानुपाती, तथा उनकी बी therefore एक तथा दो से एक तथा दो से दोनों को मिला दिया जाए तो हमको क्या समंद मिलेगा f समानुपाती q1 into q2 upon r square अब आगे इसको साल्व किया जाए तो f बराबर यहाँ पर एक समानुपातिक नियतांग का गुणा करेंगे जो कि k है तो k q1 into q2 upon r square हो जाएगा इसको हम दे देते हैं relation number 3 अब आगे कुलाम ने बताया cgs पध्धती में cgs पध्धती में उन्होंने k कमान कितना बताया 1 इकाई बताया इस मान को यहाँ पर रख दें f बराबर हो जाएगा q1 into q2 upon r square dine dine क्या है बलका unit है cgs सिस्टम में clear बाद में कुलाम ने बताया asi unit के लिए suppose हम इसको asi unit के लिए अंतराश्टी standard प्रणाली के लिए यूज़ करें तो कुलाम ने बताया कि जो k कमान होता है 1 upon 4 pi इसको बताया epsilon not not मतलब 0 epsilon not तो k कमान होता है 1 upon 4 pi epsilon not और जिसका आंकिक मान होता है 9 into 10 to the power 9 ये इसका आंकिक मान है clear इस मान को हम यहाँ पर भर दें तो क्या मिल जाएगा अच्छा यहाँ पर आप ध्यां रखना ये जो epsilon not है वो क्या है निर्वात की विद्यूत सिलता है इंगलिस में बहते है permittivity अब सैन निर्वात की विद्यूत सिलता आगे इसको बारे में बात करेंगे अब इस value को हम समीकर 3 में रख दें तो अपने को मिल जाएगा f equal to 1 upon 4 pi epsilon not q1 into q2 upon r square या इसको लिख सकते है f equal to 9 into 10 to the power 9 q1 into q2 upon r square ये अब इसका मातरख क्या हो जाएगा newton क्योंकि क्या है ये बल का मातरख है mks पज़ती में ये हो गया कुलाम का नियम अब इसमें एक important concept है एक आंक आवेस की परिभासा एक आंक आवेस का concept ये बहुत important है एक जाम में कई बार पूछा है एक आंक आवेस इंगली से बोलेंगे unit charge ये एक आंक आवेस का concept क्या है किसके आधार पर कुलाम के नियम के आधार पर तो कुलाम के एक आवेस का नाम से इसपस्ट है कि उसका आवेस कमान कितना होता एक होता होगा लेकिन हमको कुलाम के नियम कंसाइस को निर्धारित करना है तो यहाँ पर देखिए F के मान को यदि हम F बराबर 9 गोडी 10 की घाथ 9 नूटन मान ले दोनों आवेस को Q1 बराबर Q2 को हम Q मान ले इसकी जो बीच की दूरी है R उसको 1 मीटर हम मान ले और यह पूरे वेल्यू को यदि हम इस एक्वेशन में पुट अप कर दें तो क्या मिलाएगा अपने को 9 इन्टो 10 तो दी पावर 9 इकोल तो 9 इन्टो 10 तो दी पावर 9 इन्टो Q इन्टो Q अपान 1 यह हो जाएगा अब यहां से यह दोनों कैंसल हो जाएगे और यहां पर देखे Q इन्टो Q इसकर हो जाएगा तो यह हो गया Q 1 इसलिए Q इकोल 2 प्लस माइनस 1 यह हो गया एकांग कावेश अब यदि हमको एकांग कावेश की परिभासा करना है तो आप धियान रखना यह गुलाम ने यह जो constant बताया यह सिर्फ किसके लिए है वाईयू या निर्वाद के लिए यह वाईयू निर्वाद के लिए है क्योंकि मैं यहां पर बताया निर्वाद की वीद्धENT आए क्लियर तर यह schmeint को परिभाशन हम किस तरह से करेंगे होगा ध्यान से सुनिए। ब cyclist हिं यहां पर दोनों आवश का हैं परिमाण में बराबर हैं और समान है यहां तो दोनों धन है यह तो अडिर है, clear और दोनों एक मीटर की दुरी पर रखे हैं और एक दूसरे पर इतना बल लगा रहें और बल किस पकार का होगा? बल प्रतिकरसण होगा प्रतिकरसण क्यों होगा? क्योंकि दोनों आवेस क्या है? समान है तो हम ऐसे आवेस को क्या कहेंगे? एक आंक आवेस रहेंगे तो परिभासा क्या होगा देखो वायू या निर्वात में क्योंकि दोनों आवेस नहां रखें वायू या निर्वात में वायू या निर्वात में एक दुसरे से एक मीटर की दुरी पर रखे दो समान तथा सजाती आवेस वाजू या निर्वात में एक दुसरे से एक मीटर की दुरी पर रखे दो समान तथा सजाती आवेश यदि एक दुसरे को नव गुडि दस की घात नव न्यूटन के बज़ से प्रतिकरसित करें तो ऐसे आवेश को हम क्या कहेंगे? एक आउंक आवेश कहेंगे, clear? और उसकी सहयता से एक आउंक आवेश की परिभासा लास्ट में मैं एक मिनिट आप से एक डिसकस कर दूँ कि कभी कभी question क्या पूछता है? कि इसके आप सीमाएं लिखे, यहाँ पर मैं छोटा से लिख देता हूँ इसकी सीमाएं, कुलाम की नियम की सीमाएं एक दो इसकी सीमा आपको मैं बता दूँ सीमाएं का मतलब का होता है? कि कुलाम की नियम एक्ट्वल में हर परिस्थिती में लागू नहीं होता हर परिस्थिती में लागू नहीं होता तो कुछ इसके limitations है कई बार board exam में पूछा है कुलाम का नियम लिखो तथा इसकी सहता से कांक आवेस की परिभासा लिखो तथा कुलाम के नियम की सीमाओं की व्याक्षा कीजिए कि किस किस condition पर हो apply होता है तो कुछ इसके special condition आप ध्यान देंगे पहला condition क्या है कि ये जो आवेस है ये बिंदू आवेस होना चाहिए बिंदू आवेस कहने का मतलब बहुत बड़ आवेस नहीं होना चाहिए point charge होना चाहिए बिंदू आवेस होना चाहिए दूसरा क्या है इनकी बीच की जो दूरी है ये जो इनकी बीच की दूरी है ये दूरी ना तो बहुत अधिक होना चाहिए ना तो बहुत कम होना चाहिए बहुत अधिक रखेंगे तो भी ये नियम लागू नहीं होगा और बहुत कम, near about 10 to the power minus 15 meter से कम पर यह apply नहीं होता 10 to the power minus 15 meter से कम पर यह लागू नहीं होता और तीसरा important बात है कि यह yu या निर्वात के लिए ज़्यादा सही है यह किसी माध्यम के लिए उतना सही नहीं होता तो यह है yu या निर्वात के तो तीन important सिमाय है पहला क्या? कि इसको बिंदु आवेस होना चाहिए, दोनों आवेस को दूसरा, दोनों आवेश की बिश की दूरी बहुत अधिक नहीं होना चीह, नाती बहुत ही कम होना चीह, तीसरा, ये दोनों आवेश वायू या निर्वात में रखे गए हो, तो ये ज्यादा सही काम करता है, बाकी कंडिशन में ये परफेक्ट सही नहीं हो सकता है, तो students, को मैं ये प्रोवाइड कराऊंगा, आप इसको बहुत ध्यान से देखें समझिये, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि आपको लगातार मेरे वीडियो प्रोवाइड होते रहें, और आप उसको यूज़ करिए, ठेंक्यों करिए प्रोवाइड कर दोओते रहें, प्रोवाइड प्रोवाइड कर दोच्छ कर दोबुझा प्रोवाइड कर दोब।